नमस्कार आदाब वसस्रियकार मैं हूँ सुलिंदर परिहार और आप जुड़ चुके हो दे लोकल रिपोर्ट के साथ आज अभी हम जी डी सी कॉलीज डोडा के अंदर है यहां पे जो है प्लांटेशन ड्राइव हो रहा है स्टूडंस ने यहां पे प्लांट्स लगाए और रची में हूं अब देख सकते हो की यहां पे जो है डी फो साँ यहां पर आयो ग्रॉफ вызताली हे और यहां पर उन्हें ने जो है प्लांट लगाये है बिर्फ़ साथ ine के भी हो एघ्श चिह पर जो ऐ आयो हुए थे और इस प्लांटेश्ण ड्राइव में अपना हिस्सा द और मैं लोगों को बताना चाहूंगा कि यह सिर्फ कॉलीज के अंदर या यह फॉरस्ट डिपार्टमेंट का ही काम नहीं हम सब का यह रिस्पॉंसिबिल्टी बनती है कि हम जाद से जादा जो है प्लांटेशन प्लांट्स जादा से जादा लगाएं प्लांटेशन ड्राइव करते रहें और जादतर आपने देखा होगा कि जब हमारे बड़ी वग्यरा होते हैं तो बड़ी वग्यरा के टाइम पर हम केक्स काटते हैं बहुत सारी चीजों का वो करते आप वो भी करिए लेकिन साथ में एक चीज हैबिट बनाएएं आप कि अपने बड़ी के दिर या क کजिस चीज को बनाती हो जो खतम हो तू एक चीज जरूर आप अपने मां लगटाना मैं भी अपने बड़े कर चायम पर एक प्लांड जो है जरूर लगाता हूं आप भी अपना प्लांट जो है लगा सकते हो और उसको सोशल मीडिया के उपर अपलोड कर सकते हो यह मतलब नहीं कि आप शो आफ कर रहे हो कि हमने प्लांट लगाया या आज जो हम ये वीडियो कोवरेज कर रहे हैं, ये वीडियो आप तक पहुंच रही है और ये मैं बता रहा हूँ, ये इसलिए कि जादा से जादा जो है लोगों तक बात पहुंचे कि प्लांट लगाना कितना important है, क्योंकि सोशल मीडिया के उपर अगर हम show off, जिसको show off कहत कि ताकि वो भी प्लांट समझ पाए कि प्लांट लगाना कितना important और ये habit बनना चाहिए कि सभी बच्चे जो है, सभी बच्चे समझ जाए और जितने भी लोग हैं, जाए वो भूड़े हों या किसी भी age के हो, पेड की बहुत important से, आप पड़ते हैं कि हमारा जीना इसी से ह क्योंकि सास जो है, हम एक पेड से भी लेते हैं, आज के टाइम पे पल्यूशन बहुत जादा हो, और हमारे जम्मू किश्मीर में भी इंडरेस्ट्रीज, इंडरेस्टिलाइजेशन हुई है, जो कि development के लिए बहुत ही अच्छा स्टेप है, जिससे development होगी लोगों की, कॉरिमेंटल साइंस पढ़ा ही जाती है, जिसको हम EBS कहते हैं, वो पढ़ा ही जाती है, उसके अंदर बताया जाता है, कि कितना important है, सभी students को पता है, और सभी लोगों को भी पता है, कि plants कितने important है, इसलिए जादे से जादा plants लगाए, आप देख सकते हो, यहाँ पर जो बो के नाम से यह campaign चलाई हुई है, plant a tree today, कि आज के दिन एक पेड़ लगाओ, it will help us breathe tomorrow, बिलकुल, कि आज अगर हमें एक पेड़ लगाएंगे, तो वो हमारे next generation के लिए भी, हमारे लिए भी, हमारी next generation के लिए भी, जीने का सहरा बन सकता है, सास लेने का सहरा बन सकता है, तो इस प्लांतों की यह campaign भार भी चले, cities में चले, villages में चले, हर जगा पे जादा से जादा plantation हो, आप यूहीं the local report के साथ जुड़े रहो, हम भी यही उमीद करते हैं कि हमारी information आप के लिए अच्छी रही होगी, और जो है, आप ने जो सुना, आप वो implement भी करोगे, हमारा जो यह वीडियो बनाने का मकसद होगा, वो पूरा होगा, आप तक जानकारी जो भी पहुंची है, मैं अपने आपको खुश किसमत समझूँगा, अगर आप एक एक प्लांट अपने घर के बार या हमेशा लगाते रहोगे, आप दीजिए the local report को इजादत, और साथ में सुलिंदर पर यहार को भी, फिर कभी किसी किसे और किसी और अपडेट के साथ आपके साथ जुड़ेंगे और आपके साथ बताएंगे, आपके साथ बातचीत भी करते रहेंगे, आपको भी कोई अगर सुजेशन अगर देना है, तो आप कमेंट बॉक्स में आकर सुजेशन दे सकते हो कि दलोकर रिपोर्ट को और भी क्या काम करना चाहिए आप सुजेशन में लेख सकते हैं और हम आपके कमेंट्स जो है वो पढ़ते रहते हैं दीजे इजाज़त नमस्कार मेरा नाम सीमा शर्मा है मैं जीडिसी डोडा में पढ़ती हूँ बीएस्सी फिव्ट से मैं जी एक्चली जब मैंने इनको देखा तो मेंको बहुत खुशी हुई क्योंकि मैं चाहती हूँ कि हर जगा ग्रिनरी हो आज देखो हर किसी के पास अपनी परसनल गाड़ी है हर कोई अपनी आश्वारा में जिन्दगी जीना चाहता है मतलब कोई यह नहीं सोचता है किसी की इस तरफ सोची नहीं जाती है कि क्योंना हम एक प्लांट ग्रो करें क्योंना अपने बच्चों को यह सिखाएं कि प्लांट ग्रो करने चे तो उन्होंने भी यह बताया था कि देखो बेटा जो प्लांटेशन होती है वो कितनी ज़रूरी है आपके लिए हम हमें सब किसी से भी पूछवा बच्ची से पूछव यह कहेगा कि ऑक्सीजन के लिए जरूरी होती है बट मैं यह नहीं कहूंगी कि ऑक्सीजन ओवियसली अक्सीजन तो कॉमन सी बात है बट नाट ओनली फ़र ऑक्सीजन इवन दो देगी उस फूड शेल्टर अधर मैनी अधर तिंग्स लाइक तिंबर वूड मैडिसिन एटसेटर तो देखो मेरा यह मेसेज है कि जैसे कि आप सब आपको बढ़डे होता है तो आप बहुत आपके इस अर्थ पर प्लांट जो होंगे 20 एटलीस तो होंगे तो अब मतलब कोई भी देखे का तो कितना अच्छा लगता है कि मतलब देखो जी मैंने ग्रो किया था यह देखो आज कितना बड़ा है तो फिर इसलिए मैं चाहती हूं कि सभी अपनी मतलब अपनी खुद की सोच से मालब कोई बोलने की तो बात है ही इसने यह तो हर कोई जानता है चोटा बचा भी जानता कि प्लांट जरूरी होते तो मैं चाहती हूं कि हर कोई प्लांट ग्रो करे हमारे जो अर्थ है उसको ग्रीन करे तो बहुत अच्छा होगा कियोंकि आज रैंक किसी के पास टाइम नांप नहीं कोई किस घाब के बारे में सौचता ही नहीं मतलब देखो नद आपको दीछो में जो बड़े-बड़े जो ओफिसर रोते हैं अपनी घाड़ियां है अपना हर कुछ किसी के पास टाइम ही नहीं Aim कि अहांपे deforestation तोड़ा समय कर दे कभी को जैसे आज प्लांटेशन ड्राइव तो आज सभी इस पर बोलेंगे हां जी आज प्लांटेशन ड्राइव चलो जी प्लांट लगा दिये ये दो तीन लगा फिर कुछ टाइम के बाद वैसा ही होगा किसी को यह नहीं रिमेंबर हो तो हम चाहिए हम चोटे बच्चे आभी तो हमारी बहुत एज है तो हम चाहेंगे कि आज हम सीख रहे हैं तो हम आगे आने वाली जेनरेशन को यहीं सिखाए कि प्लांट समय लिए कितने जरूरी होते हैं यहीं कि सिखाना है खुद को भी हमें खुद पर हमल करना होगा तब ही दूसरे हमारे हमें देखके वह अबज़र्व करके वह भी आगे वही चीज वह करेंगे अच्छी मुझे तो बहुत ही भुरा लगेगा कॉस मैं ही चाहती कि मेरे सामने क्यूंकि मैं अपने घर में भी किसी को पेड़ काड़ने नहीं देती मुझे अच्छा नहीं लगता है क्यूंकि कि अच्छा लगता है तो मैं नहीं चाहती कि मेरे सामने कोई काटे गा ओविसले कोई बढ़ा होगा तो मैं तो डारेक्ली नहीं कह से ती बट मैं उनको समझाने की पूरी अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी कि आप हमसे जादा बढ़े आपको हमसे जादा समझे तो प्लीज ऐसा ना करें तो और इवन दो मैं यह बोलूंगी कि आप प्लांट ग्रो करो बट प्लीज दिफॉरेस्टेशन मत करो कि आपका नम मैं शिवानी शर्म है यहां जीडी सी डोडा मैं फिप्ट सेम में पढ़ती हूं कि आजकल इन्वार्मेंट के प्रती किसी का भी ध्यान नहीं है तो इन्वार्मेंट साइंस इसलिए सब के लिए जुरूरी है क्योंकि हमारे यहां पर प्लूशन बहुत बढ़ रहा है और कोई ध्यान भी नहीं दे रहा कितना हमारा इन्वार्मेंट प्लूट हो रहा है कितना उसको असर हो रहा है तो इससे हम इन्वार्मेंट से जादा अट्रैक्ट होंगे हमें इन्वार्मेंट के बारे में जादा जानकारी मिलेगी और हम हमेशा इन्वार्मेंट के बारे म सुचेखे हैं हमेशा और अगर हम अच्छा सूचे हैं 50 यह लिए भी अच्छा ही ही होगा है Baltic मुझे लगता है कि हर गजुए सब्य०ंय को इन्वायर्मेंट प्रती एक्रक्ट है उनको पनदना है रिएंभीरं education studies को कंपल सरी कर दिया है विकाज आफ देखा गया है कि कितना प्लूशन हो रहा है इस दौर में बिल्कुल भी ध्यान ने दिया जा रहा है हमारी प्लांटेशन सिर्फ दिफारेशन हो रही है और इफौरेशन हो तो कहीं भी नहीं हो यह जा थक्ते सकते में कैंनी रहा है और प्लूशन हो रहा है बहुत और सारी और कितनी लेने के लिए भी नी फ्रेश हावाए हमारे पास वो भी हम प्लूटिड एर ही ले रहे हैं जिसकी वज़े से हमारे लंग्स वग्यारा खराब हो रहे हैं और मैं यहीं मैसेज जाहूंगी सब को क्या क्या बुलते है कि हमें कम से कम एक लिए साल में एक प्लांट तो करना ही च कोई सफर ने करना पड़ेगा आगे अगर इस दोर में नहीं होगी प्लांटेशन तो आगे जैनरेशन का क्या बनेगा वो तो कुछ उनके लिए तो ऑक्सिजन भी निशायद बचेगी प्योर वो तो सिर्फ और सुर्फ प्लूटिड एर ही लेंगे और जिसकी वज़े से ब बहुत अच्छा लगा हमें भी और मैं बाकी को भी यह मैसेज देना चाहूंगी कि एक यार में एक प्लांट जो है ग्रो करें ताकि हमारा एन्वार्मेंट जो है वो बिलकुल मेंटेंड रहे कोई भी डिस्टर्बेंस नहों और ड्यू टू एंथर प्रोजेनिक एक्टिव एक हम एनिमल्स वगेरा उनका भी सब चेंड रहे हैं तो क्या बोलते हैं हममें यह देखना चाहिए कि हम क्यों काट रहे हैं इतना जदावर्डर क्यों हम कर रहे हैं हमें नहीं करना चाहिए ऐसा लिकिन आज कल तो आँम है जिसने बड़े बड़े ऑफिसर्स बी देखो घ एक दिन को दिन देते है जिस दिन हम प्लानटेशन कुछ करें गिर उस दिन पर द्धान अधर्वास तो कोई दे रहा है लेकिन हमें इस बात पर द्धान देना चाहिए आगे हमारी जिनरेशन को कोई सफर ना करने पड़े तो यही मेरा मैसेज है